आज मेरे एक दोस्ते ने क्या अपना खर का टीवी खुद से ठीक करना चाहा और उसने क्या किया कि 200 वोल्ट का कंडेंशर लगा दिया जो कि गलत है ऐसा नहीं लगता है आप देख सकते हैं यह बड़ा वाला कंडेंशर है यह कम वैल्यू का नहीं लगता है हमेशा ज्यादा वैल्यू का लगता है मैं आपको दिखाता हूं यह देख सकते हैं 400 वोल्ट 220 यूएफ हमेशा इसी तरीके से लगेगा और इतना ही वोल्टेज रहेगा इससे कम नहीं लगता है आप देख सकते हैं हर टीवी के सर्किट में एक ही जैसा लगा रहता 400 वोल्ट रहना ही रहना है यह कंपल सरी इससे नीचे रहेगा तो आपका टीवी ओन नहीं होगा या फिर कंडेंसर फट जाएगा इसलिए ध्यान रखे और 400 वोल्ट आप यूफ कितना भी ले सकते हैं कम से कम आप एक हजार तक का ले ले हैं सबसे बेस्ट हैं थैंक्स पर वाचिंग